हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, जैसा कि आप लोगों को पता है कि अभी रिसेंटली IPL स्टार्ट हुआ है, तो एक्चुअली मैं प्लान कर रहा था, एक्चुअली वेट कर रहा था, प्लान भी किया कि जब भी IPL स्टार्ट हो तो एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं इसके बारे में कि और अगर आपको IPL के किसी भी मैच का डेटा अपने वेबसाइट पे दिखाना है तो किस तरीके से आप उसे दिखा सकते हैं। मैं कोई भी फ्रेंड्स यहाँ पे विजिट का यूज नहीं कर रहा हूँ, थर्ड पार्टी API का यूज करूंगा क्योंकि आप लोगों को पता है कि हम लोग डेवलपर हैं, तो API का यूज करेंगे यहाँ पे। और एक यूआई भी मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है, बूटस्ट्रैप की टेम्पलेट है बेसिकली, तो बूटस्ट्रैप स्निपेट से मैंने इसको कॉपी किया हुआ है एचटीएमएल के कोड को। इसी में देखेंगे कि किस तरीके से हम लोग जो हमारा IPL के किसी भी मैच के अगर इंफॉर्मेशन है, स्कोर है जो वो दिखाना है तो किस तरीके से हम उसे दिखा सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स जो ये पूरे का पूरा कोड है मैं आपको सब कुछ लाइव सर्वर पे दिखाऊंगा, कोई भी मैं लोकल होस्ट पे नहीं करता हूं। आप पे डिपेंड करता है, अगर आपको लोकल होस्ट पे करना है तो आप लोकल होस्ट पे भी कर सकते हैं। सर्वर पे इसलिए करता हूं क्योंकि वही लिंक आपको दे दूंगा जहां से आप लोग उसे देख भी सकते हैं। नेक्स्ट चीज फ्रेंड्स ये है कि अगर आपको होस्टिंग परचेज करनी है तो आप होस्टिंगर से परचेज कर सकते हैं। बहुत ही ज्यादा चीप रेट में आपको बहुत फास्ट इफेक्टिव होस्टिंग यहां से मिल जाएगी। और आप लोगों को जैसा कि पता है मैं अपने हर वीडियो में होस्टिंगर की जो होस्टिंग है वही प्रेफर करता हूं हमेशा। और अगर आप ये बाय करना चाहते हैं तो मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होता है बाय करने के लिए, अगर आप वहां से इसको बाय करेंगे तो आपको एडिशनल डिस्काउंट भी मिल जाएंगे, जिसके लिए एक प्रोमो कोड भी है मेरा PROGRAMMINGWITHVISHAL, वो भी आप बेसिकली यूज कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा कि वो डिस्काउंट तभी मिलेगा आपको जब आप मेरे लिंक से इसे परचेस करेंगे। जो मैच का स्कोर है फ्रेंड्स उसका दिखाने के लिए मैं यहाँ पे API का यूज करने वाला हूं, जो कि है Cricapi.com से। ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाया था लास्ट मंथ भी, जिसमें मैंने ये बताया था कि अगर आप किसी भी प्लेयर का स्टैटिस्टिक दिखाना चाहते हैं तो किस तरीके से दिखा सकते हैं। यहां पे भी मैंने बेसिकली जो Cricapi API है उसी का यूज किया था। तो फ्रेंड्स सबसे पहला काम ये करेंगे कि सर्वर पे चलते हैं। एक आ, मैंने यहाँ पे index.php नाम से एक एम्प्टी फाइल बनाई हुई है। सबसे पहला काम मैं यहाँ पे ये करूंगा कि ये जो भी मेरी फाइल है इस फाइल के थ्रू एक API को हिट करूंगा और वो API क्या करेगा, जो भी हमारा कोई IPL का मैच होगा उसका बेसिकली जो स्कोर है वो हमें दिखा देगा। तो आप अगर आप लोगों ने Cricapi API पे कोई अकाउंट नहीं बनाया तो वो भी मैं आपको बता देता हूं। ये मैं इनकॉग्निटो मोड में हूं, सिंपल प्रोसेस है। देखिए साइन अप पे जाना है आपको, जीमेल, फेसबुक किसी भी चीज से आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्टर करने के बाद आपको एक इस तरीके से इंटरफेस मिल जाएगा।
और मेंबर होम में मैं एक बार आता हूं, तो जब भी आप इस पेज पे आएंगे तो ये आपका बेसिकली की होगा जिसकी आपको जरूरत पड़ेगी हर एक हिट के लिए। अलग अलग API है यहाँ पे, तो इसमें एक API है इनका franchise API summary, fantasy API summary sorry. तो ये API बेसिकली क्या करता है, मुझे कोई भी मैच चल रहा है उसका स्कोर निकाल के देता है। जैसे कि मैं यहाँ पे न्यू मैच API में जाता हूं, तो सबसे पहले यहाँ पे जितने भी मैचेस अभी चल रहे हैं वो सारे मैचेस आपको दिख जाएंगे। जैसे कि मैं अगर गूगल पे चलूं और IPL टाइप करूं, तो अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो यहाँ पे केकेआर और हैदराबाद जो है इनका मैच चल रहा है। तो मैं अगर यहाँ पे जाऊं और सर्च करूं कॉल कोता KOL, देखिए ये आ गया। तो ये अगर आप देखेंगे तो ये आज का मैच है और इस मैच की एक यूनिक आईडी है, ये आईडी, ये बेसिकली हर एक मैच की एक आईडी है जो आपको बेसिकली चाहिए जब भी आपको IPL के किसी भी मैच का आप स्कोर दिखाना चाहते हो या फिर किसी भी मैच का स्कोर दिखाना चाहते हो, तो ये आईडी की आपको जरूरत पड़ेगी और इसी के साथ साथ एक की की जरूरत पड़ेगी जो आपकी ये हो जाएगी। तो हम चलते हैं इधर और यहां पे मैं यूनिक आईडी में मेरा ये आईडी डाल देता हूं, हिट पे क्लिक करता हूं तो आप देख सकते हैं कि यहां पे सारी की सारी डिटेल्स जो है वो आ जाएंगी। ये दिखा रहा है कि जो कोलकाता है उसने यहां पे क्या करा है, उसके कौन-कौन से प्लेयर हैं, किस प्लेयर ने कितने रन मारे हैं, सारे के सारे जो डिटेल्स हैं यहाँ पे आ जाएंगे। किसने बॉलिंग करी है, यहाँ दिखा रहा है कि भुवनेश्वर ने बॉलिंग करी थी, कितनी नो बॉल डाली है, वाइड डाली है, कितने सिक्स पड़े हैं, कितने फोर पड़े हैं, सारी की सारी ए टू जेड जो चीजें यहाँ पे आपको दिख जाएंगी। तो इसी API का बेसिकली हम लोग यूज करेंगे अब हमारे PHP के कोड में। तो ये मेरी रही PHP की फाइल, यहाँ पे मैं एक बना लेता हूँ यूआरएल, यहाँ पे डाल देता हूं मैं यूआरएल, या तो आप कर्ल का यूज कर लीजिए या फिर फाइल गेट कंटेंट का यूज कर लीजिए। तो मैं सिंपल है फाइल गेट कंटेंट का यूज कर लेता हूं, file underscore get underscore content, और यहां पे ये जो यूआरएल है इसे पास कर देता हूं। रिजल्ट के अंदर मुझे सारा का सारा जो डेटा है वो मिलने वाला है, पर वो जेसन के फॉर्मेट में होगा, तो मुझे बोलना पड़ेगा जेसन अंडरस्कोर डिकोड, ये डालेंगे, सेकंड पैरामीटर डालेंगे ट्रू, जिससे कि सारा डेटा जो है मेरा एरे में कन्वर्ट होकर मिल जाए। अब ये रिजल्ट नाम के वेरिएबल में जो आपको सारा का सारा डेटा है वो मिल जाएगा। एक बार चलते हैं इसे सर्वर पे मैंने फाइल को अपलोड करा, ये मेरा पेज है, हिट करते हैं, API हिट होगा और हिट होते ही अगर आप यहां पे देखें तो ये सारा का सारा जो डेटा है आपको निकाल के दे देगा। अब यहां पे तीन अलग-अलग कंडीशन हो सकती हैं। एक तो ये हो सकती है कि जो API हमने डाला है ये एक ऐसा API है जो एग्जिस्ट नहीं करता, तो क्या होगा, तो अगर आप देखें तो एक एरर नाम का वेरिएबल आएगा जो बताएगा इनवैलिड यूनिक आईडी। अगर आप यहां पे देखें तो यहां पे कोई भी एरर नाम का वेरिएबल नहीं आएगा। दो चीजें। तीसरी चीज, लेट्स से मैं सीएसके डाल देता हूं और कहां गया, सॉरी मुझे अपकमिंग मैचेस में जाना पड़ेगा एक्चुअली में, न्यू मैच और चेन्नई, ये मैच डाल देता हूं। ये अब अपकमिंग मैच है जो अभी तक हुआ ही नहीं है। अगर ये आईडी डालूंगा तो क्या होगा, आपको वो भी दिखाता हूं। ये मेरा था लिंक, मैं फिर से इसे हिट करता हूं। तो अब अगर आप यहां पे देखेंगे तो यहां पे आपको फील्डिंग, बॉलिंग, बैटिंग यहां पे कुछ नहीं दिखेगा। आपको बस टीम के अंदर जीरो और वन इंडेक्स पे वो दोनों टीम दिखाई देंगी जिन दो टीम के बीच में मैच होने वाला है। तो तीन चीजें मैंने दिखाई, अगर मैच है, वो मैच चल रहा है तो क्या होगा, अगर आईडी गलत है तो क्या होगा, और अगर मैच अपकमिंग है तो क्या होगा। तीनों चीजें आपको यहां पे मिल गई। सबसे पहला काम तो हम लोग ये कर लेते हैं कि अगर ये एरर आया तो मैच दिखाएंगे ही नहीं। इससे भी अच्छा ये काम करते हैं कि ये जो एचटीएमएल है ना हमारा, इसी के अंदर अब हमारा जो कोड है वो इंप्लीमेंट करना स्टार्ट करते हैं, जिससे कि जो काम है हमारा वो ईजी हो जाए। तो एचटीएमएल जो नाम का मेरा फोल्डर है, इसके अंदर मेरी जो सारी की सारी फाइल्स हैं वो पड़ी हैं। तो मैं इन सबको करता हूं यहां से कॉपी और एक फोल्डर पीछे डंप कर देता हूं और ये जो एचटीएमएल का फोल्डर है इसे ओपन कर लेता हूं। तो जो जो कोड मेरा यहां है इसको कॉपी करके एक दूसरी फाइल में डालता हूं और ये पूरी की जो पूरी टेम्पलेट है इसे यहां पे अपलोड कर देता हूं, जिससे कि अब जब आप इस लिंक को हिट करेंगे तो आपको वही लिंक यहां पे दिख जाएगा। तो सबसे पहले तो हमें यह चेक करना पड़ेगा कि ये पूरी की पूरी डिटेल तब आएगी जब हमारे कोड में कोई एरर नहीं आ रहा है। कोड में एरर आ रहा है नहीं आ रहा है, उसके लिए मैं लूंगा ये यूआरएल और सबसे ऊपर चलते हैं टॉप पे, यहां पे मैं ये डाल देता हूं। अब ये रिजल्ट के अंदर अगर तो एरर आया, इसका मतलब तो ये है कि भाई कुछ तो है गड़बड़। नीचे आएंगे और एक बार मैं देखता हूं कि ये जो स्ट्रक्चर है ये कैसे है। तो अगर आप यहां पे देखें तो ये आ रहा है हमारा वेरिएबल, इसको भी मैं बंद कर देता हूं, इसको भी मैं बंद कर देता हूं। तो इस वेरिएबल के अंदर ये वाला जो रो है इसके अंदर मेरा यहां कहीं पे डेटा आ रहा है। तो सबसे पहला काम तो ये करते हैं कि एक कंडीशन लगाते हैं कि if is set, if is set this of error, अगर तो इसके अंदर कोई एरर नाम का वेरिएबल बना तो ये कंडीशन, एल्स ये पूरे का पूरा जो मेरा कोड था, ये पूरे का पूरा जो मेरा कोड है, ये यहाँ आ जाएगा। दैट्स इट और अगर ये कंडीशन मेरी हुई, इसको मैं फिलहाल तो इधर तो बंद कर देता हूँ। अब अगर मेरी ये कंडीशन हुई, एरर आई, तो वो जो भी एरर है उससे मैं यहाँ दिखा देता हूँ। ये एरर है मेरी, इसी एरर मैसेज को यहाँ दिखा देते हैं। यहाँ मैं बोल देता हूँ ई को H two H two tag ले लेते हैं, जिससे कि एरर थोड़ी सी प्रोमिनेंट दिखे। इसको मैं यहाँ डाल देता हूँ और उधर एक ऐसा डाल देता हूँ यूनिक आईडी जो एग्जिस्ट करता ही नहीं है। एक बार देखते हैं क्या होगा अभी। तो इसने हिट करा, इसने यहाँ दिखा दिया इनवैलिड यूनिक आईडी, बिल्कुल ठीक है। अगर तो वो आईडी गलत है तो आगे जाएगा ही नहीं। अब अगर आईडी सही है तो अगर सही है तो भाई हम एक काम करते हैं, इधर चलते हैं। ये वाली जो आईडी थी मेरी सही थी, इसको मैं यहाँ डाल देता हूँ। ये मेरी, ये वाली मेरी जो थी वो अपकमिंग मैच की आईडी थी। तो एक काम करते हैं, वन बाय वन लेके चलते हैं कि अगर तो अपकमिंग मैच की आईडी कोई आई तब क्या होगा। तो मैं उसके लिए काम करता हूं, मुझे फिर से किसी मैच की आईडी चाहिए, तो ये ले लेते हैं या कोई और आगे का ले लेते हैं। चलिए ये ले लेते हैं। अब अगर तो हमारे कोड में ये चीज हुई, मतलब ये मैच अपकमिंग है, तो उस केस में मुझे एक बार रीलोड कर लेते हैं। तो इस केस में मुझे ये तो सारी की सारी चीजें दिखाने की जरूरत ही नहीं है, बस यही आएगा और इसमें भी ये खाली मैच आएगा और नीचे का तो डेटा कोई आएगा ही नहीं, क्योंकि देखो टॉस ये सब चीजें तो हुई नहीं है। बस ऊपर किसके बीच मैच होने वाला है बस मैं ये दिखा दूँगा, दैट्स इट यहाँ पे। लेकिन इस केस में क्या होता है, इस केस में जो मेरा फील्डिंग, बॉलिंग, बैटिंग है ये एम्प्टी होता है, और जब डेटा होता है तो मेरा ये वाला आता है। तो मुझे एक बार देखना पड़ेगा कि अगर मेरी फील्डिंग एम्प्टी है और बॉलिंग ये सारी चीजें एम्प्टी हैं, बिल्कुल ठीक है, और बाकी तो इसमें कुछ ऐसा है नहीं, चलिए ठीक है। तो मैं बेसिकली यहाँ देख लेता हूं कि अगर तो मेरी फील्डिंग वाला जो वेरिएबल है वो एम्प्टी है, क्योंकि फील्डिंग वाले वेरिएबल में अगर हम देखें तो ये फील्डिंग का वेरिएबल है और यहाँ पे सारी की सारी मेरी डिटेल आ रही है। जीरो का मतलब ये टीम जीरो की फील्डिंग है और वन का मतलब ये टीम वन की फील्डिंग है। फील्डिंग के अंदर अगर कोई डेटा हुआ, इधर एरे है, अगर फील्डिंग के अंदर जीरो इंडेक्स बना, इसका मतलब भैया जो मैच है वो स्टार्ट हो चुका है। तो ये वाला जो बॉक्स था, मेरा सेकंड कॉलम वाला जो बॉक्स था, ये कहाँ खत्म होता है, नीचे आते हैं, यहां कहीं खत्म होता है। तो इस पे भी मैं एक कंडीशन लगा लेता हूं। इनफैक्ट एक और यहां पे पूरे का पूरा जो है इसे बना लेता हूं और इधर आते हैं, यहां पे एक और कंडीशन लगा लेते हैं, इफ इज सेट।
अगर रिजल्ट के अंदर, डेटा के अंदर, फील्डिंग के अंदर जीरो नाम का इंडेक्स बना है, इसका मतलब भैया वो जो मैच है वो स्टार्ट हो चुका है। रीलोड करेंगे एक बार। ये है हमारा रिजल्ट वाला पेज, हिट करते हैं तो इधर जो था वो हमारा हो गया गायब। अब यहां पे ऊपर की तरफ इन दोनों जो टीमों हैं, जो दोनों सॉरी टीम्स हैं, इनका जो डेटा है वो दिखा देते हैं। डेटा कैसे मिलेगा उसके लिए हमने देखा टीम जीरो, टीम जीरो और टीम, टीम जीरो, टीम वन, इनका जो डेटा है वो मुझे दिखाई देगा। चलिए चलते हैं इधर और रिजल्ट के अंदर कहाँ गया, ये रहा हमारा, तो मैं इसे करता हूं, हटाता हूं यहां से, और यहां मैं बोल देता हूं कि इको रिजल्ट, देखिए किसके अंदर है, डेटा के अंदर है टीम, तो मैंने बोला डेटा, डेटा के अंदर है टीम, डेटा के अंदर टीम, इसके अंदर जीरो, इसके अंदर नेम, इसके अंदर जीरो और इसके अंदर नेम। एक तो हो गया मेरा ये, और इसको भी मैं ऊपर ही कर देता हूं, कॉपी वीएस वर्सेस, और इसको कर देते हैं वन। चलिए फाइल करते हैं अपलोड, और एक बार हमारा जो स्कोरबोर्ड का पेज है उसे हिट करके देखते हैं। तो यहां पे जो डेटा था वो मेरे पास आ गया। और कुछ डेटा है क्या इसमें हमारे काम का? तो और तो इसमें भाई देखिए कोई भी चीज हमारे काम की है नहीं। एक चीज और काम की है कि ये जो मैच है ये शायद 16 को होने वाला है। तो मैं एक काम करता हूं, आ, ये जो डेट है ये निकालने के लिए एक बार मैच देख भी लेता हूं कि भाई सही में ऐसा ही है ना। तो कहाँ गया भाई हमारा स्कोर बोर्ड, दिल्ली कैपिटल, और इनका जो मैच है एक बार चलते हैं गूगल पे, IPL कर लेते हैं तो पता चल जाएगा भाई इनका मैच कब है। तो IPL का जो टाइम टेबल है उसको नीचे लेके चलते हैं, मैचेस यहाँ आ गया। तो 16 को ये दिखा रहा है कि एक्चुअली में सीएसके और इन दोनों का मैच होने वाला है। तो हमारा सही है क्या? कहाँ गया कोड हमारा? पंजाब और चेन्नई का मैच है, तो पंजाब और चेन्नई का मैच है 16 तारीख को, बिल्कुल ठीक है यहाँ पे। इसका मतलब ये जो वेरिएबल है ये आपको मैच की डेट बताता है। हमने यहाँ पे एक्चुअली दिल्ली कैपिटल और पंजाब किंग इन दोनों के बीच का किया हुआ है, तो एक्चुअली मुझे आ, पंजाब इन दोनों का देखना पड़ेगा भाई ये कब है।
शॉर्ट फॉर्म डीसी, डीसी तो डीसी का जो अगला मैच है पंजाब के साथ वो एक्चुअली है 18 तारीख को, एटीन्थ को। तो इधर की तरफ यहां पे जो होगा ना, मैं ये वाला जो भी इनका जब भी मैच है वो डेट बेसिकली यहां डाल देता हूं। तो उसके लिए मैं इसे करता हूं कॉपी और नीचे आ जाते हैं, क्वालिफाइंग ये सब हटा देते हैं, सीरीज डेट यहां पे हम इसको यूज कर लेते हैं। अब ये डेट किसमें मिलती है मुझे, ये मिलती है मुझे इस वेरिएबल में जो कि फर्स्ट वेरिएबल है, मतलब रिजल्ट के अंदर का जो फर्स्ट वेरिएबल है इसमें। चलें एक बार हिट करके देखें हमारे पेज को, सही डेटा आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो इसने बताया 18 तारीख को इनका मैच होने वाला है, परफेक्टली फाइन है यहां तक। अब ये जो डेटा है ये एक्चुअली थोड़ा सा फॉर्मेटेड चाहिए, तो मैं क्या करता हूं भाई PHP में यूज कर लेते हैं हम लोग। तो मैं यहां बोल देता हूं echo E C H O date D M Y S T R to time, और यहां ये डाल देता हूं। ये क्या करेगा, इसको सेकंड्स में कन्वर्ट करेगा और दे देगा। एक बार हिट करके देख लेते हैं। तो जैसे ही इसे हिट करा तो इसने ये दिखा दिया भाई इस तारीख को जो ये मैच है हो रहा है ये, ठीक है। अब इधर बाकी तो जो फील्ड्स के वेरिएबल हैं एक्चुअली में, ये सीरीज कौन सी है, ये IPL है, ये सब तो देखिए हमें पता ही है। तो मैं यहाँ हार्ड कोड ही डाल देता हूँ IPL 2021, और वेन्यू इंडिया ही है भाई, ये भी पता ही है हमें। तो मैच जो है ये वेरिएबल हटा देता हूँ, इस वेरिएबल की मुझे कोई ज़रूरत है नहीं यहाँ पे, बेसिकली इस डिव की कोई ज़रूरत नहीं है मुझे। सीरीज IPL की सीरीज है भाई ये, ये तो सबको पता ही है। Match type IPL toss, toss किसने जीता है एक बार मैं अपलोड करके देख लेता हूँ भाई क्या क्या डेटा हमारे पास और है हटाने का या देखने का। तो सीरीज आ गई IPL, मैच टाइप तो 2020 Cricket Match बिल्कुल ठीक है, इंडिया में हो रहा है ये। टॉस बेसिकली किसने जीता है ये। अब देखिए ये जो मेरी कंडीशन थी यहाँ पे, अब इसमें तो हमें ये पता चल गया, पर ये तो पता चल ही नहीं रहा है कि जो टॉस है वो हुआ भी है कि नहीं हुआ है। अब टॉस कैसे पता चलता है उसके लिए मैं इस वाले में आता हूं। तो यहां पे अगर मैं टॉस के बारे में देखूं तो ये एक वेरिएबल मुझे मिलता है टॉस विनिंग टीम, किस टीम ने जो था टॉस जीता था यहां पे। और अगर मैं यहां पे सनराइजर्स के नाम से और कुछ देखूं, bowling to Sunrisers inning this this this, चलिए ठीक है। तो टॉस जीता किसने वो मुझे ये वाला वेरिएबल निकाल के देता है। तो नीचे चलते हैं थोड़ा सा यहां पे, और यहां मुझे ये टॉस ये वेरिएबल एग्जिस्ट करता है या नहीं करता, तो मुझे बोलना पड़ेगा इफ इज सेट. अगर तो रिजल्ट के अंदर ये वेरिएबल एग्जिस्ट करता है तो इसको प्रिंट कर दिया जाए, और अगर नहीं करता तो हम इसको छोड़ देंगे।
अब एक बार मैं करता हूं हिट। अब देखिए जब मैच हुआ ही नहीं है तो टॉस भी नहीं होगा। अब अगर मैच हो चुका होता, और ये जो स्कोर बोर्ड है ना इसको भी मैं यहां पे हटा देता हूं, इसी के बेस पे कंडीशन ले लेते हैं, क्योंकि अगर टॉस ही नहीं हुआ तो आप मैच का स्कोर कैसे दिखा सकते हैं। इसको भी मैं फिलहाल के लिए यहीं पे ले लेता हूं। तो चलिए ये आ गया मेरा कौन सी डेट को होने वाला है, यहां तक बिल्कुल ठीक है। अब हम लोग ऐसा आईडी लेके चलते हैं जो एक्चुअली मैच हो चुका है या फिर हो रहा है। चलते हैं एक बार, अभी किसका मैच हो रहा है आज? आज मैच हो रहा है केकेआर का। चलते हैं इधर और मैं डालता हूं यहां पे कोलकाता। ये मेरी इस मैच की आईडी, और अब एक बार हम ये वाला आईडी डाल के देखते हैं जो मैच अभी चल रहा है। तो आइडियली जो टॉस है वो यहां पे आ जाएगा, किसने जीता है। स्कोर आ गया, पर ये टॉस वाला भी आया नहीं है। टॉस क्यों नहीं आया है एक बार मुझे देखना पड़ेगा। एक्चुअली ये डेटा के अंदर एग्जिस्ट करता है, मैंने थोड़ा सा गलत कर दिया यहाँ पे। तो कहाँ है वेरिएबल विनिंग? ये एक्चुअली में डेटा के अंदर है वेरिएबल। सारा कुछ जो होगा वो होगा तो डेटा के अंदर। थोड़ा सा नीचे आते हैं, कहाँ क्या टॉस विनिंग, ये वेरिएबल ऊपर है, फिर एक वेरिएबल यहाँ पे भी है। चलिए चलते हैं इसे एक बार अभी हिट करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे आ गया कि टॉस किसने जीता है। तो मैं यहाँ डाल देता हूँ, इसको थोड़ा सा ठीक कर देते हैं। ये था आ, टॉस विन, किसने ये है टॉस जीता। एक चीज और देखेंगे कि भाई जो हमारी एपीआई की लिमिट है कहीं वो एक्सीड ना हो जाए टेस्टिंग करते करते। तो चलिए ठीक है, काफ़ी हिट है और अभी मेरी खाली 40 हिट्स हुई हैं। चलिए ठीक है, अब थोड़ा हिट जो है ना कम करेंगे बेसिकली हमारी, जब ज़रूरत पड़ेगी एक बार डेटा ले आते हैं फिर देखेंगे। चलिए तो मैन ऑफ द मैच, अच्छा एक मैन ऑफ द मैच का वेरिएबल भी है, तो क्यों ना एक काम करें भाई, मैन ऑफ द मैच भी डाल देते हैं यहाँ पे, एक और हेडिंग बन जाएगी हमारी। तो मैं इसी के नीचे एक और ले लेता हूं मैन ऑफ द मैच. अगर तो मैन ऑफ द मैच का डेटा हुआ तो वो प्रिंट हो जाएगा, अगर ये हुआ तो ये प्रिंट हो जाएगा। और इसको मैं बोल देता हूं मैन ऑफ द मैच.
चलिए, तो मैन ऑफ द मैच आ गया। अभी अगली चीज है, इधर स्कोर आएगा। अच्छा, स्कोर से भी पहले एक काम कर लेते हैं, जो डेटा हमें लाने का है ना यहाँ पे टीम वन टीम टू का, इनका सारा डेटा ले आते हैं। चलते हैं जी ऊपर। तो यहाँ पे जब मैं चलता हूँ फील्डिंग जीरो आई, और फील्डिंग के बाद यहाँ पे मेरे पास ये डेटा आया, यहाँ पे मेरे पास आई इनकी बॉलिंग। बॉलिंग में जीरो इंडेक्स में मुझे ये सारे जो बॉलर हैं ये मिल रहे हैं, और वन इंडेक्स में मुझे मिलेंगे जो अभी मैच हो रहा है उसमें किस किस ने बॉलिंग करी है। तो एक बार चलते हैं, जीरो इंडेक्स में ये मुझे दिखा रहा है भुवनेश्वर ने की थी, संदीप शर्मा ने की थी, नटराजन ने की थी, बिल्कुल ठीक है। तो बॉलिंग का जीरो इंडेक्स में लेके यहां दिखा लेता हूं। तो चलते हैं एक बार लूप पे हमारे, और बॉलिंग कहाँ है हमारी, प्लेयर एक्स, ये रही बॉलिंग। तो मैं बोलता हूं ये जो बॉलिंग है, बॉलिंग ये सारी की सारी दिखाने के लिए, तो ये जो बॉलर है इनके, ये यहाँ पे ओ एम ये सब ठीक है आ रहे हैं। मैं कोई भी एक जो टेबल है ये डिव को हटा देता हूं। अच्छा, ये यहां से लूप में घूम रही है, इसको हटा देते हैं, ये घूम रही है, अच्छा दो ही बॉलर हैं। तो ये जो डेटा है ये मेरा यहाँ पे बेसिकली लूप पे घूमेगा, कहां से कहां तक, यहां से यहां तक। चलते हैं इधर, यहां मैं डाल देता हूं फॉर ईच लूप, और क्या करना है, रिजल्ट के अंदर है डेटा और डेटा के अंदर है बॉलिंग, बॉलिंग के अंदर है जीरो, और जीरो के अंदर है स्कोर, और स्कोर के अंदर हमारा जो लूप है वो घूम रहा है। तो मैं डालता हूं यहां पे स्कोर एस डॉलर लिस्ट, और ये जो मेरा डिव है इसको मैं घुमाता हूं लूप में। एक बार हिट करके देख लेते हैं भाई सब कुछ ठीक है ना। तो ये देखिए यहाँ पे लूप पे घुमा। क्यों लूप पे घुमा? क्योंकि इतने बॉलर जो हैं उन वो यहाँ पे अभी तक यूज करे गए हैं। तो एक बार ये रहा मैच, यहाँ पे एक बार नीचे की तरफ आ लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छह बॉलर दिख रहे हैं, लेकिन ये अच्छा जो फर्स्ट इनिंग है इसके देखने हैं हमें, तो छह बॉलर्स थे यहाँ पे, और अगर आप देखें तो ये छह ही बन रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। तो सबसे पहले चलते हैं यहाँ पे और ये जो लिस्ट है, लिस्ट के अंदर से डेटा निकाल लेते हैं। तो यहां मैं डाल देता हूं इको, इस लिस्ट के अंदर से मुझे निकालना है बॉलर।
सारे जो वेरिएबल्स हैं मैं यहाँ पे असाइन कर देता हूँ, फिर उसमें से जो जो डेटा निकालना होगा वो डेटा निकाल लेंगे। चलिए, तो बॉलर मिल गया मुझे। अच्छा, बॉलर के बाद अगला क्या है, कितने ओवर डाले हैं इसने, तो ओ से मुझे ओवर मिलते हैं, बिल्कुल ठीक है। इसके बाद क्या था, ओ के बाद था कितने मेडन दिए हैं इन्होंने, तो मेडन तो सबके <laughs> जीरो ही होंगे। IPL ने बहुत रेयर केस में मेडन ओवर होते हैं, तो मेडन हो गया। मेडन के बाद रन कितने गए हैं, आर से पता चलेगा हमें। चलिए आर भी आ गया हमारा। रन के बाद विकेट कितने लिए हैं, विकेट डब्ल्यू से पता चलेगा हमें। डब्ल्यू के बाद इकोनॉमी कितना है इसका, इकोनॉमी ECON। और अगली चीज थी फोर सिक्स, यहाँ पे मैं दिखा नहीं रहा हूं, मेरी टेम्पलेट में नहीं है, जगह भी नहीं है, आपको दिखा दिया है मैंने, अगर आप दिखाना चाहें तो उसे दिखा सकते हैं। एक्स्ट्रा के लिए मैं क्या करूंगा, इन दोनों को ऐड कर लूंगा, वाइड और नो बॉल को, एनबी नो बॉल। चलिए रीलोड करते हैं एक बार, और अभी एक बार हिट करके देखते हैं जी क्या रहा हमारा डेटा, आया कि नहीं आया। तो ये देखिए जी, परफेक्ट डेटा मेरा यहाँ पे आ गया। तो ये दिखा रहा है कि भुवनेश्वर, नटराजन और राशिद खान ने एक एक एक्स्ट्रा रन दिया है यहाँ पे। अच्छा, एक्स्ट्रा तो इनके पास भी नहीं है, तो मैं भी हटा ही देता हूँ जब भाई यहाँ पे गूगल नहीं दिखा रहा, तो जो जो चीज़ दिखा रहा है वो भी मैं वही ले लेता हूँ, वैसे भी नहीं तो यूआई सेट करना पड़ेगा। बाकी कैसे दिखाना है वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया है, तो अगर आप दिखाना चाहें तो आप उसे दिखा लीजिएगा। चलिए इतना काम हो गया मेरा। इसके बाद अगला काम मैं कर लेता हूं कि यहां पे जो बैटिंग है, जिन्होंने बैटिंग करी है उनका दिखा लें। तो बैटिंग कहां से स्टार्ट हुई थी? बैटिंग स्टार्ट हुई थी नीतीश राणा से। तो इधर आते हैं और थोड़ा सा नीचे चलते हैं। स्कोर हरभजन, ये तो सेकंड टीम का आ गया, कॉपी पेस्ट कर देंगे। चलिए बैटिंग जीरो स्कोर जीरो, इसी को कॉपी करूंगा और जो ऊपर बैटिंग का लूप चल रहा था ना, ये वाला, इसको करूंगा यहां से बंद और यहां पे सेम टू सेम चीज डाल देंगे। बस यहां पे बैटिंग हो जाएगी, दैट्स इट. ये जो बॉलिंग था इसकी जगह पे बैटिंग हो जाएगी, बाकी सब कुछ जैसे चल रहा है वो चलता रहेगा। चलिए, और ये जो डिव है ये यहां से चल के यहां हो जाएगा खत्म। इसको बंद करते हैं। चलिए जी, अब एक एक करके जो डेटा है वो यहां पे प्रिंट करा देते हैं। इको दिस, इसमें से मुझे क्या चाहिए, टी, और इसमें से मुझे चाहिए बैट्समैन।
अपलोड, एक बार रीलोड, तो सारे जो बैट्समैन थे देखिए वो यहाँ पे आ गए। आगे चलते हैं तो डिस डिसमिसल एक बार देखें कि इनमें नॉट आउट कौन था। नॉट आउट था दिनेश कार्तिक। तो दिनेश कार्तिक के आगे यहाँ पे क्या लिखा है, नॉट आउट। अच्छा, डिसमिस में यहाँ पे नॉट आउट आ गया, चलिए बिल्कुल ठीक है। तो अगला रन दिखा देते हैं यहाँ पे कि भाई इसने कितने रन मारे हैं। तो IPL कैसे, ये कैसे दिखाता है, आरबी दिखाता है, और हमारे में क्या है, आरबी। चलिए ठीक है, इसको कॉपी करते हैं और हमारी जो टेम्पलेट है भाई हम लोग तो वैसे ही चलेंगे। तो यहां पे हम लोग पहले दिखाएंगे कहां गया कि कितने रन मारे हैं कितनी बॉल में, कितने रन मारे हैं कितनी बॉल में। इसके बाद अगला क्या था हमारा, फोर और सिक्स, तो फोर और सिक्स है इसे, इसको कॉपी, इसको copy, four S six S, strike rate S R S R. चलते हैं जी, अपलोड करते हैं एक बार, हिट करके देखते हैं जी कैसा लगा हमारा यूआई। चलिए जी बिल्कुल ठीक है यहाँ तक। अब अगली चीज, इसका हुआ क्या, इसे आउट करा है कि नहीं करा किसी ने, उसके लिए ये इंफॉर्मेशन दिखा दूंगा। इसको थोड़ा सा छोटा कर देंगे नीचे की तरफ ही, क्योंकि जगह है नहीं यहाँ पे। तो एक बी आर मारेंगे, एक लेंगे स्पेन, इस पेन को करेंगे जी यहां बंद, एस पी ए एन, और ये डाल देते हैं यहां पे इको लिस्ट के अंदर से जी ये चीज निकाल लेते हैं, और इसको मैं बोल देता हूं style colour red, font size, font size कितना करें, 12 पिक्सल कर देते हैं। चलिए चलते हैं एक बार, अपलोड करते हैं, रीलोड करते हैं, तो देखिए यहां पे आ गया भाई ये क्या हुआ। अब अगर कोई नॉट आउट है तो उसके लिए क्या करेंगे, ग्रीन कलर ले लेंगे यहां पे, जिससे यूआई जो है थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा। तो यहीं पे लगा लेते हैं कंडीशन, एक बनाते हैं variable colour is equal to red, और इफ सॉरी इफ लिस्ट में जो, अच्छा ये कॉपी पहले से ही था, अगर इसकी जो वैल्यू है ये हुई, क्या ये हुई, क्या है जी ग्रीन कलर में नॉट आउट, अगर ये हुआ नॉट आउट तो इस कलर में मैं डाल दूंगा ग्रीन, जी आर ग्रीन, और ये जो कलर नाम का वेरिएबल है इसी को नीचे कॉल करा देते हैं यहां पे, इसको बंद करते हैं, इधर इसे कलर डाल देते हैं, अपलोड कर देते हैं। चलिए हिट करते हैं, तो फ़ायदा ये है कि ये ग्रीन दिख गया, ग्रीन का मतलब कि ये जो प्लेयर है हमारा नॉट आउट रहा है और आउट का मतलब ये भाई आउट हो गया। बॉलिंग आ गई, बैटिंग आ गई, स्कोर रह गया यहाँ पे, स्कोर भी ले आते हैं। स्कोर लाने के लिए बस एक बार ढूंढना पड़ेगा भाई यहाँ पे। हम्म, देखते हैं जी क्या है। तो स्कोर के लिए काम कर लेते हैं, ये स्कोर कहीं तो आ ही रहा होगा ऊपर, देखते हैं कहाँ है। तो स्कोर कितना मारा इन्होंने, वन एट सिक्स किया इन्होंने, वन एट सेवन करा है ना इन्होंने, तो मैं कंट्रोल एफ कर लेता हूँ वन एट सेवन। अच्छा वन एट सेवन कहीं भी नहीं आ रहा है, तो फील्डिंग फॉर दिस ये आ रहा है। हम्म, मुझे ढूंढना पड़ेगा थोड़ा सा कि ये भाई कहीं पे दिखाते तो होंगे। ये दिखाया है bowling to target of this batting. तो एक तो ये टाइटल चलिए मिल गया यहाँ पे, तो ये कोलकाता ने किसने क्या मारा है ये टाइटल के थ्रू मुझे ये पता चल जाएगा यहाँ पे। इसके टाइटल में क्या आ रहा है जी, इसके टाइटल में ये आ रहा है, तो मैं इधर दिखा लेता हूँ टाइटल। टाइटल किसके अंदर है, ये टाइटल है मेरा ये स्कोर के अंदर। तो एक काम करते हैं, इसको करते हैं कॉपी, स्कोर के अंदर टाइटल। तो मुझे जो यहाँ बैटिंग दिखानी थी, ये वाला जो वेरिएबल था ना, इसको मैं कर देता हूं, इसको कर देता हूं इको ऑफ टाइटल। चलिए जी एक बार देखें रीलोड करके क्या रहा। सॉरी कहाँ गया भाई टाइटल? टाइटल तो कहीं चला ही गया, और मतलब टाइटल जो था वेरिएबल गलत हो गया हमारा, कोई बात नहीं। तो टाइटल कैसे बन रहा है एक बार दोबारा देखना पड़ेगा। स्कोर है, हम्म, अच्छा स्कोर्स के अंदर नहीं है ये, ये स्कोर के बाहर है टाइटल। तो देखिए ये आ गया कोलकाता नाइट राइडर ट्वेंटी ओवर्स। तो ये पता चल रहा है कि भाई ये रही है इनकी इनिंग। अभी ये इनिंग में इन्होंने रन कितने मारे हैं, आ, ये थोड़ा सा टिपिकल लग रहा है मुझे इस एपीआई में मिलना। तो एक बार देखते हैं कहाँ से मिलेगा मुझे, क्योंकि नहीं भी अगर मिलेगा मुझे तो मुझे पता है, वैसे ऑप्शन तो मुझे पता है कहाँ से मैं निकाल सकता हूँ, पर कोशिश करते हैं कि भाई इसी में कहीं पे ऑप्शन मिल जाए तो अच्छा है। तो कहाँ है कहाँ है कहाँ है? नहीं तो एक काम ये कर सकते हैं कि भाई जो टोटल स्कोर है सारा मिला के जितने भी एक्चुअली क्या है, अगर जितने भी रन गए हैं वो अगर हम देखें तो इन बॉलर के टोटल ही आएगा। लेट्स से अगर मैं ये जो सारे बॉलर हैं इनका स्कोर जो रन है ऐड कर लूँ 45 plus 35 plus 37 plus 32 plus 24 plus 14 187 हो गया। अब अगर मुझे कुछ नहीं मिलेगा तो मैं ये 187 में मार दूँगा, तो वहाँ से ही मुझे पता चल जाएगा। तो मुझे वेरिएबल तो कोई दिख नहीं रहा है, तो एक काम कर लेते हैं, फिर यही कर लेते हैं। चलिए, ये जो वेरिएबल था बैटिंग नहीं, बैटिंग नहीं, बॉलिंग वाला एक्चुअली, ये वाला, ये जो वेरिएबल है ये मुझे जो स्कोर है वो निकाल के देता है। तो मैं काम करता हूं कि जो मेरा टाइटल आ रहा है, कहाँ है टाइटल, यहाँ है टाइटल, यहाँ पे जो स्कोर दिखाना है ना वो मैं वहीं से दिखा लेता हूँ फिर। चलिए जी इधर चलते हैं और ये जो वेरिएबल था इसको लूप पे घुमाते हैं और यहां से क्या करेंगे कि हम लोग ये दो चीजों को निकाल लेंगे, एक तो कितने ओवर हुए हैं और कितनी जो टोटल बॉल हुई है वो हुई है। तो मैं एक वेरिएबल बनाता हूं यहां पे, total O is equal to zero और total R is equal to zero, ये भी जीरो ये भी जीरो। अब टोटल ओवर जो है is equal to total over plus इस लिस्ट के अंदर के जो बॉलर का डेटा आ रहा है ना उस लिस्ट के अंदर के कहां गया, आर के बराबर हो जाएंगे, आर ऐड होते रहेंगे उसमें। अच्छा ओवर के लिए ओ होगा, सॉरी। तो यहां से मुझे मिल गए टोटल ओ कितने हैं और यहां से मुझे मिल गया टोटल आर कितना है, आर का मतलब टोटल रन कितना है। तो इसी को अभी मैं, ये कुछ ओपन रह गया क्या, हम्म, ये चला हमारा, ये इधर बंद हुआ, अच्छा ये इधर ज़रूरत नहीं थी इसकी, तो इसको मैं लेके चलता हूँ इधर और यहाँ डाल देता हूँ ई को टोटल रन और टोटल ओवर यानी कि ओ। चलिए जी एक बार देखते हैं क्या रहता है, हिट करते हैं। चलिए जी, ये मुझे लग रहा था एक्चुअली कुछ कलर जो है ना वो ग्रीन सा हो रहा था, तो भाई ये थोड़ा सा मुश्किल है ढूंढना, पर चलिए इजीली मिल गया हमें। तो यहाँ पे देखिए इसने बताया ये कि thirty four over, thirty four batting, thirty four in this.
ये क्या हुआ है? अच्छा ये सॉरी आर करना था ना इसे। चलिए अभी हिट करके देखते हैं एक बार। चलिए तो बैटिंग में इसने बता दिया कि भाई ये जो टोटल है, ये कितने जो लोग हैं आए हैं यहाँ पे। और भी एक काम कर सकते हैं, अगर विकेट भी निकालने हैं तो विकेट के लिए जो इसका लूप है वो निकालना पड़ेगा, पर मोर ओवर यहाँ पे हमारा ये एक लेवल पे तो सॉर्टेड है। अच्छा अभी अगर मैं एक चीज़ और देखूं कि नीचे आते हैं, एक काम हो गया हमारा, अब हमें चलना है दूसरी तरफ। तो अगर मैं इधर आऊं तो ये मेरा टीम वन की सारी डिटेल आ रही है, पर जो टीम टू है उसकी डिटेल यहाँ पे मेरी अभी नहीं आ रही है। तो जैसे ही मैं टीम टू पे क्लिक करूं तो क्या होना चाहिए, टीम टू का जो डेटा वो आ जाना चाहिए। तो एक्चुअली में जो टीम टू का डेटा भी है ना वो इसी तरीके से आएगा। तो मेरे पास टीम टू के लिए कुछ बना है क्या, एक बार मैं देखता हूं। तो जब मैं टीम टू पे इधर मेरा कुछ जो इसके डिव है वो बने हुए हैं, तो जब हम टीम वन सॉरी डिव वन पे थे और ये रहा देखिए डिव टू का कंटेंट। तो डिव टू के लिए है ये टैब बने हुए हैं, कहीं पे टैब नाम की कोई क्लास है, एक बार देखते हैं कि कहाँ से स्टार्ट हो रही है ये। तो ये जो टैब लिस्ट है ये बेसिकली यहाँ से स्टार्ट हो रही है, यहाँ से ये आ रहा है आपका सारा का सारा डेटा। तो इसमें मैंने यहाँ से जो लूप है घुमाने शुरू करे थे, तो मैं ये जो पूरे का पूरा कंटेंट है यही कॉपी करता हूं यहां से। इनफैक्ट अगर मैं ये जो डिव है पूरे का पूरा इसके अंदर आना है ना, तो मैं ये जो डिव है इसी को अगर कॉपी कर लूं पूरा और इसको भी कॉपी कर लूं और इन दोनों को उठा के उधर डाल देता हूं, बस उनकी जो इंडेक्सिंग है वो मुझे चेंज करनी पड़ेगी, दैट्स इट. देखिए मैंने क्या बोला आपको कि ये जो जीरो है इसकी जगह वन कर देंगे, दैट्स इट. इधर वन कर देंगे और इधर भी वन कर देंगे। चलिए रीलोड करके देखते हैं एक बार अभी। तो टीम वन का ये डेटा है, जैसे ही मैंने टीम टू पे क्लिक करा तो टीम टू पे भाई उसने दिखा दिया कि भाई ये जो लोग हैं ये सारे के सारे आउट हो गए। ये जो टाइटल है इसका अभी हम लोग चेंज करेंगे। एक बार चलते हैं इधर और मैच करा के देख लेते हैं भाई कि सब कुछ सही है, जो हमारा डेटा है वही है। साहा इसने बताया भाई आउट हो गए हैं, बिल्कुल ठीक है। वार्नर भी आउट हो चुके हैं, वार्नर भी आउट हो गए हैं। मनीष पांडे नॉट आउट है, जॉनी आउट हो गए हैं, नबी भाई अभी खेल रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। देखिए परफेक्ट आ रहा है। बॉलिंग की अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो बॉलिंग भी मुझे ये दिखा रहा है ये। तो चलिए ये यहां तक मेरा सारा का सारा जो डेटा है बिल्कुल सॉर्टेड आ रहा है, बस इसमें कुछ चीजों की दिक्कत है। ये जो टाइटल यहां आ रहा है ना, इसको थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा, इसकी कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे। इसकी जगह में टीम वन और टीम टू पे जो भी टीम बैटिंग कर रही है ना, उसका जो नाम है वो यहाँ पे ऊपर की तरफ ले आते हैं, तो हमारी जो कहानी है सॉर्ट हो जाएगी। पर दिक्कत यह है कि वो नाम लाएं कैसे। तो अगर मैं ये एरे में देखूं तो यहां से मुझे पता चला कि फील्डिंग ऑफ इनकी है फील्डिंग, ठीक है, और सेकंड में जो आ रहा है वो फील्डिंग इनकी है टारगेट। तो इसका मतलब ये है कि जो जीरो इंडेक्स पे हमारा डेटा बनता है उनकी जो है फील्डिंग पहले है। अगर उनकी फील्डिंग पहले है तो ऑब्वियस सी बात है कि जो दूसरी टीम है वो बाद में आएगी। तो हम लोग ये कर सकते हैं कि जो जीरो इंडेक्स वाला है, जीरो इंडेक्स में हमें जो टीम मिलती है वो हम लोग लेके चलेंगे टीम वन में, और जो सेकंड मिलती है हमें वो लेके चलेंगे हम टीम टू में। तो हमारी जो कहानी है यहां पे हो जाएगी सॉर्ट। तो अब फील्डिंग फॉर ये आ रहा है मेरे पास यहां पे, और अगर मैं इसका देखूं तो ये आ रहा है फील्डिंग फॉर दिस। तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं कि अगर मैं यहां पे इसको ब्रेक लगाऊं, फील्डिंग फॉर और इनिंग्स, इन दोनों के बीच से मुझे इसकी जो टीम है वो यहां पे मिल पा रही है। इसके अलावा और मुझे एक्चुअली में यहां पे कोई तरीका लग नहीं रहा है, क्योंकि ये जो एपीआई है ये और किसी तरीके से तो मुझे डेटा यहां पे देता है नहीं। नेम कोलकाता नाइट राइडर, ये क्या आ रहा है, टीम जीरो टीम वन, अच्छा ये भी ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, टीम जीरो का नाम दिखा रहा है यहाँ पे सनराइज हैदराबाद। तो टीम जीरो का मतलब बेसिकली ये है कि अगर मैं इधर चलूं तो टीम जीरो वो है जो टीम ने फील्डिंग करा है। यहां से भी मुझे नाम मिल जाएगा। वैसे टीम जीरो में मुझे वो टीम मिल रही है जिसकी फील्डिंग है, और टीम वन में मुझे वो टीम मिल रही है जिसकी बैटिंग है। बिल्कुल ठीक है, यहां से भी उठा लेते हैं इसे। तो मैं क्या करता हूं कि इसे कॉपी करता हूं, टीम जीरो टीम वन, नीचे चलते हैं और हाँ ये रहा, यहां मैं डाल देता हूं। तो ये मेरी हो गई टीम वन और ये हो गई मेरी टीम जीरो। एक बार रीलोड करके देखते हैं। तो ये आ गया इनका केकेआर का और ये आ गया सनराइज हैदराबाद का। देखिए मुझे डेटा बिल्कुल सही लग रहा है ये, पर एक्चुअल में हो सकता है कि जब अगली IPL का कल वाला जो मैच स्टार्ट हो तो हो सकता है कि उससे हमें पता चले कि जो मेरा डेटा है वो हो सकता है थोड़ा ऊपर नीचे कहीं हो गया हो। तो जो नया मैच आएगा हमारा ना, उससे थोड़ा डेटा क्लियर होगा एक्चुअल में। तो अगर कुछ इशू रहेगा तो मैं आपको एक और वीडियो बना के उसमें दिखा दूंगा कि डेटा अगर कहीं हमारा इधर उधर हो रहा होगा तो। नीचे की जो लाइन आ रही है अब इसकी मुझे कोई जरूरत है नहीं, तो इसको भी मैं यहां से हटा देता हूं। टाइटल टाइटल टाइटल, यहां पे मेरा ये टाइटल आ रहा था, इस टाइटल को भी मैं हटा ही देता हूं यहां पे, और इसको भी मैं इधर रीलोड कर देता हूं। नीचे भी आ रहा होगा तो कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, नीचे चलते हैं, इधर चलते हैं एक बार। बैटिंग का ये दिखा रहा है, ओ ये किसका डेटा ले रहा है, वन का। अच्छा इसको मैं एक बार खोल लेता हूं और इसको भी हटा देता हूं, इसको भी हटा देता हूं, रीलोड कर देते हैं एक बार।
तो चलिए ठीक है, अभी ये आ गया भैया कि ये बैटिंग टीम का ये है, दोनों का आना चाहिए एक्चुअली में, तो दोनों का आ रहा नहीं है ये। क्यों? क्योंकि हमें इधर वाले नीचे वाले में भी वो जो जीरो है उसकी जगह मुझे वन करना पड़ेगा। इसको मैं वन कर देता हूं। तो इधर गया तो इसने मुझे ये बता दिया, इधर गया तो इसने मुझे ये बता दिया। अब इसमें भी एक काम कर सकते हैं, ये बैटिंग की तो कोई जरूरत लिखने की वर्ड की है नहीं, ऊपर वाला जो स्कोर है वही बेसिकली मुझे यहाँ पे क्लियर कट बता दे रहा है, तो इसको मैं इधर कर देता हूं। रीलोड कर लेते हैं एक बार। तो अब देखिए ये आ गया भाई कि इन्होंने तो इतने में इतना किया था और इन्होंने इतने में इतना किया है, और ये जो स्कोर का जो, जो काउंट आ रहा है ना, ये इसी को मैं इधर भी ले लेता हूं। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, एक तो इसको कॉपी करना पड़ेगा, और इनफैक्ट एक काम करें हम, अगर मैं हम्म, इधर की तरफ चलता हूं, या चलिए छोड़िए हम लोग यहीं पे डाल देते हैं, नहीं तो मैं सोच रहा था कि वन टाइम ही लेना पड़े, को, कोई बात नहीं, इसको हम लोग मैनेजेबल है यहाँ भी डाल सकते हैं। पर ये चीज हमारी तब होगी जब हमारी किसी भी टीम की जो बॉलिंग है ये आ चुकी होगी। तो मैं इसे करता हूं यहां पे कॉपी और यहां डाल देता हूं कि इफ सेट, अगर ये चीज मेरी एग्जिस्ट करेगी यहां पे तो मैं ये जो नीचे की पूरी की पूरी कंडीशन है इसे चलने दूंगा। सेम टू सेम मैं इधर डाल दूंगा वन के लिए, वन एंड वन। एक बार चलते हैं अभी और रीलोड करके देखते हैं। तो ये इधर की तरफ आना चाहिए था, हम्म, भाई क्यों नहीं आया ये? अच्छा आएगा कैसे, हमें इसे लिखना भी तो पड़ेगा ना। इको तो मैंने कुछ किया ही नहीं है, जब इको करेंगे नहीं तो चलेगा कैसे। अब इको क्या करना है एक बार ये देख लेता हूं। इसको स्ट्रॉन्ग में इको करना था मुझे, तो इधर ये ले लेते हैं और इधर ये ले लेते हैं। बस ध्यान रखेंगे कि ये जो दोनों वेरिएबल है ना, इन्हें यहां पे हम लोग ब्लैंक करेंगे, अंदर नहीं, क्योंकि हो सकता है ये कुछ और गड़बड़ कर दें आगे जाके। तो इन्हें मैं यहां पे इस तरीके से इनिशियलाइज कर लेता हूं। चलिए रीलोड करके देखते हैं अभी एक बार। तो यहां पे मेरे पास ये जो डेटा था आगे, क्यों? क्योंकि यूआई थोड़ा सा अलग हो रहा है, वो बी आर वी आर मारा नहीं है यहाँ पे, तो वो लगा देंगे तो हो जाएगा वो भी। दो बी आर इधर लगा देते हैं और एक बी आर इन दोनों के जो बीच में है यहाँ पे लगा देता हूं मैं।
तो ये आ गया, पर अभी दिक्कत क्या है कि ये देखने के बाद हमें ये नहीं पता चल रहा कि भैया किसने कितना स्कोर करा है। ये देख के ये तो पता चल गया, पर किसका कितना स्कोर है वो मुझे यहाँ पे देख के पता नहीं चल रहा है। तो उसको निकालने के लिए मुझे ये करना पड़ेगा बेसिकली कि जो भी मेरा ये एरे चल रहा था, इस एरे में जीरो और वन के बेस पे मुझे बेसिकली टीम भी निकालनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे काम कर देता हूँ कि जब मेरी ये कंडीशन हुई तो मैं यहाँ बोल देता हूँ dollar team is equal to blank, और अगर ये चीज हुई, इसको भी मैं काम करता हूं, इन हटा ही देता हूं, या एक काम करना पड़ेगा। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है कि हम्म, ये मेरा इसमें आना चाहिए ना, अगर ये चीज एग्जिस्ट करेगी तभी तो मैं इसको दिखाऊँगा, अदरवाइज तो मेरा ये आएगा ही नहीं। तो मैं इसको भी इसके अंदर डाल देता हूं और यहां पे भी इसको इसके अंदर डाल देते हैं। स्ट्रॉन्ग को हटा लेते हैं। अब मुझे टीम का नाम निकालना है, तो टीम मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि इसमें पड़ी हुई होती है आपकी नेम में। अब ये कहां पे है, टीम के अंदर है ये। टीम जीरो प्लेयर और team zero player name, team zero और name, team zero name, data team zero name. तो इधर चलते हैं और यहां पे इसी को ले लेते हैं हम। तो यहां डाल देता हूं मैं echo of this data team zero of name. Copy करेंगे, ये जीरो के लिए और नेक्स्ट वाला जो है वो मेरा वन के लिए हो जाएगा। तो इधर चलेंगे और इसको भी डाल देते हैं और यहां पे इसे वन कर देते हैं। चलिए जी, एक बार रीलोड करके देखते हैं भाई, होपफुली। अरे ये क्या हुआ, मिला ही नहीं क्या? टीम की जरूरत कोई है ही नहीं वेरिएबल की। अब इको नहीं लिखूँगा तो देखिए चलेगा कैसे। तो ऐसे भी छोटी छोटी गलतियाँ हो जाती हैं कई बार। इसको इको कर देते हैं। अरे गलती से मैंने उस पर कर दिया, चलिए कोई बात नहीं। तो देखिए चलिए यहाँ पे आ गया कि भाई जो सनराइजर्स हैदराबाद था, अच्छा ये थोड़ा गड़बड़ हो गया, इसको जीरो करना पड़ेगा और इसको वन करना पड़ेगा। जीरो वन, एक बार देखते हैं, इधर चलते हैं, जीरो वन, अच्छा सॉरी यहाँ भी वन करना पड़ेगा ना। रीलोड करते हैं एक बार।
तो ये तो उल्टा दिखा रहा है भाई, उल्टा क्यों दिखा रहा है? ज़ीरो ज़ीरो वन। तो हमने क्या बोला, हमने बोला ज़ीरो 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 ज़ीरो, बिल्कुल ठीक है। ज़ीरो के अंदर आए, यहाँ भी ज़ीरो लिया, इधर भी हम लोगों ने सब कुछ ज़ीरो से लिया। जब हम यहाँ आए तो यहाँ पे हमने वन लिया। एक बार मैं फाइल को फिर से अपलोड कर दूं, एक बार अपलोड हो गई, हिट करके देखते हैं। तो ये आ गया कल कोलकाता इधर, ये इधर आ रहा है। तो इसको मैं एक बार ज़ीरो करता हूँ और इसको एक बार वन करता हूँ, एक बार हिट करके देखते हैं अभी। तो यहाँ पे ये मेरा बराबर आ रहा है डेटा, सब कुछ ठीक है। अभी एक काम करते हैं, देखिए यहां तक का तो जो काम था वो तो आपका हो गया। IPL के किसी भी मैच का अब आपको स्कोर देखना है, आप यहां पे देख सकते हो। ये आपकी डिटेल आ रही है, ये आपका क्या हुआ, ये इधर आ रहा है, ये इधर आ रहा है, बिल्कुल ठीक है। अब पता एक्चुअल में सब कुछ तब चलेगा हमें कि जब हम यहां पे ये काम करेंगे कि जो मैच हो चुका है उस मैच को एक बार चेक करके देखते हैं, तो हमें जो है यहाँ पे थोड़ी सी डिटेल पता चलेगी। एक बार मैं APIs के हिट भी देख लेता हूँ, बहुत हिट है अभी हमारे पास। तो इधर चलते हैं और समरी में चलते हैं या फिर नेक्स्ट मैच पे चलते हैं। और एक सीएसके का मैच हुआ था, सीएसके का मैच किसके साथ हुआ था मैं भूल गया एक्चुअली में, दिल्ली के साथ हुआ था। तो कंट्रोल एफ कर देते हैं एक बार दिल्ली को। ये जो आईडी है ना, ये आईडी जब मैं डालूंगा तो एक्चुअल में मुझे थोड़ा क्लियर कट पता चलेगा, क्योंकि दिक्कत यह है कि ये मैच हो चुका है तो इसका जो डेटा है वो प्रॉपर आएगा यहाँ पे। एक बार हिट करके देखते हैं। तो ये बेसिकली क्या दिखा रहा है यहाँ पे कि मैन ऑफ द मैच एक एरे की फॉर्म में दिखा रहा है एक तो, ठीक है, ये देख लेते हैं। दिल्ली के कैपिटल ने जो है यहाँ पे जीता था ये, और अगर मुझे इसका खाली डेटा लेके आना हो वो भी लाना पड़ेगा ना, तभी पता चलेगा। तो मैं एक काम करता हूँ, ये वेरिएबल को डाल देता हूँ यहाँ पे और इसे डाल के एक बार हिट करके देखता हूँ, जिससे इसका डेटा पूरा मेरे पास आ जाएगा। चलिए आ गया, एक बार अंडू कर देते हैं, इसे अपलोड कर देते हैं। चलिए मैन ऑफ द मैच में एरे क्यों आ रही है, क्योंकि मैन ऑफ द मैच के अंदर नेम बनता है और नेम से डेटा आता है, ठीक है। तो इधर चलते हैं, सबसे पहले तो मैन ऑफ द मैच को रिजॉल्व करते हैं। मैच कहाँ गया, मैन ऑफ द मैच. तो इसको बोलना पड़ेगा भाई कि अगर इसके अंदर नेम होगा तो वो नेम को निकाल ले।
हिट करके देखते हैं। तो यहाँ पे शिखर धवन आ गया भाई man of the match. Toss किसने देखा, विनिंग टीम कौन सी है, ये भी डाल देते हैं। तो विनिंग टीम के लिए मैं कॉपी करता हूं इसे, ये डिव को, और यहां डाल देता हूं, और बस ये विनिंग टीम का जो ये कॉपी एरे है इसे कॉपी कर लेते हैं। विनिंग टीम, विनिंग टीम इसके अंदर तो भाई कुछ भी नहीं होगा, तो इसे हटा देते हैं, इसे भी हटा देते हैं, और इसको बोल देता हूं मैं विनिंग टीम, डब्ल्यू टीम। तो चलिए ये यहां पे आ गया। अभी इसमें सब कुछ सही आ रहा है, बस यहां पे कुछ चीजों का गड़बड़ हो गया हुआ है मेरा। एक तो गड़बड़ मेरा जो हो रखा है यहाँ पे वो क्या है कि इसका जो डेटा है ना वो कुछ सिस्टमेटिक ढंग से अरेंज है नहीं एपीआई में। उस वजह से क्या हो रहा है कि मुझे ये नहीं पता चल पा रहा है कि यहाँ पे ये दिखा रहा है कि पहले चेन्नई ने बैटिंग करी थी, तो मेरा गड़बड़ हो गया हिसाब। यहाँ पे ये दिखा रहा है मुझे कि पहले चेन्नई है, चेन्नई वर्सेस डेयर डेविल्स है। अब ये टाइटल उठा रहा है उसका, जो भी टाइटल में डेटा पड़ा है वो मुझे उठा के दे रहा है, पर जब मेरा डेटा एक्चुअल में निकल के आ रहा है तो वो टाइम पे मेरा जो डेटा थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रहा है। तो या तो एक काम करते हैं हम कि इसका एक और एपीआई है क्रिकेट स्कोर, तो ये जो क्रिकेट स्कोर वाला एपीआई है ये मुझे डेटा निकाल के दे सकता है। तो मैं एक काम करता हूं, इसको यहां डाल के देखता हूं। हाँ देखिए, तो ये चलेगा एपीआई। एक काम और कर सकते हैं कि एक और एपीआई रन कर सकते हैं। अभी ये एपीआई क्या करेगा, मुझे यहाँ पे जो स्कोर हो रखा है वो यहाँ पे निकाल के दे रहा है कि इन्होंने इतना करा था और दिल्ली डेयर डेविल्स ने, इन लोगों ने यहाँ पे इतना किया। देखिए बिल्कुल सही है, स्कोर सब चीजों के साथ आ रहा है तो परफेक्ट है हमारे लिए। पर एक चीज ये देखनी पड़ेगी कि अगर एक ऐसा आईडी डाल दें जो हुआ नहीं है मैच, तो क्या करता है ये, ये भी समझना जरूरी है। तो देखिए यहां पे ये फॉल्स बता देता है, तो यहां से हम इसको कॉल करा लेते हैं, तो हमें अब ये बता देगा। देखिए फॉल्स का मतलब मैच स्टार्ट ही नहीं हुआ है और स्कोर से हमें ये पता चल गया। अब यही चीज को हम वहां पे कॉल जैसे कराना है करा सकते हैं। ये एक और एपीआई मिल गया मुझे, इस एपीआई को भी कॉल कर लेता हूं। तो सबसे पहले मैं यहां बोल देता हूं API URL is equal to this. सबसे पहले तो मैं इस एपीआई को हिट कर देता हूं, यहां डाल देता हूं दिस, या फिर कर देते हैं हम लोग मैच एपीआई कर देते हैं, match URL this match result match, इसी को यहां डालते हैं, इसी को यहां डालते हैं। अब इसके अंदर जो भी ये फॉल्स का आ रहा है उसके बेस पे जो भी मुझे स्कोर दिखाना है वो मैं नीचे दिखा लेता हूं। नीचे आ जाते हैं, ये जो हम लोगों ने यहाँ पे अभी कहानी करी थी, ये पूरी की पूरी करने की कोई जरूरत है ही नहीं, इतने सारे लूप चलाने की जरूरत ही नहीं है। देखिए अब बस वो जो ऊपर वाला वेरिएबल था उसके बेस पे सारी कहानी हमारी हो जाएगी। कैसे, एक बार इधर चलते हैं हम लोग, यहाँ रहा, इसके अंदर स्कोर। तो अगर मैं यहां डालता हूं इफ इस सेट, अगर इसके अंदर स्कोर पड़ा हुआ है और साथ ही साथ ये जो स्कोर है नॉट इक्वल्स टू फॉल्स है, तो मैं क्या करूंगा, ये जो वेरिएबल है इसका डेटा यहां प्रिंट करा दूंगा, इको दिस। अभी एक बार चलते हैं, रीलोड करके देखते हैं ये वाला जो पेज है, तो होपफुली जो डेटा है बराबर आ रहा होगा। तो देखिए बिल्कुल सही है, डेटा जो था हमारा यहाँ पे बराबर आ गया। इसने यहाँ दिखा दिया, ये रेड वाला जो साइन है ना इसको भी मैं हटा देता हूँ, मुझे कोई जरूरत है नहीं इसकी। कहाँ गया ये लाइट कुछ आ रही है, इस वेरिएबल को भी मैं हटा देता हूँ। एक बार इसे देख लें कहाँ से आ रही है ये। बिफोर, अच्छा ये बिफोर में यहाँ इसने ये दिया हुआ है, तो या तो सीएसएस में से आ रहा है, इंडेक्स के अंदर ये पड़ा हुआ है मेरा इंडेक्स डॉट सीएसएस। चलते हैं इधर सीएसएस इंडेक्स डॉट सीएसएस कहाँ पड़ा है, ये रहा, और यहाँ से ये जो कलर है इसे मैं हटा ही देता हूँ, दैट्स इट. तो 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 आया नहीं अभी तक, हटा नहीं भाई, क्या हो गया, हटा कैसे नहीं है। बिफोर कंट्रोल F5 कर लेते हैं, शायद सीएसएस जो है मेरी रिफ्लेक्ट नहीं हुई, चलिए रिफ्लेक्ट हो गई। अब इसका भी अगर फॉन्ट साइज बड़ा करना है बाहर वाले का, तो इसका फॉन्ट साइज बड़ा कर सकते हैं, पर ठीक है। तो यहां से अभी क्या हो गया, मेरे पास ये जो था पूरे का पूरा सही तरीके से आ गया। यहां पे मेरा स्कोर आ गया है। और भी अगर मुझे देखना हो कि ये एपीआई मुझे कुछ देता है, टीम वन, ये देखिए काफी काफी चीजें हमें ये भी निकाल के यहाँ पे दे देता है। तो ये जो इधर आ रहा है इसकी मुझे अभी कोई जरूरत यहाँ पे है ही नहीं, तो इसको भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ। इधर आ जाते हैं और नीचे भी मैंने जो स्कोर लगाया था उसे ही मैं हटा देता हूँ। यहाँ पे जो ये आ रहा था इसे भी हटा देते हैं, और नीचे की तरफ भी जो आ रहा होगा ये स्ट्रॉन्ग टैग में, इसको भी हटा देते हैं। रीलोड करते हैं, अभी एक बार हिट करते हैं, तो ये यहाँ पे आ गया। यहाँ पे चेन्नई के बारे में आ गया, कंट्रोल जीरो कर लेते हैं। यहाँ पे चेन्नई के बारे में आ गया और यहाँ पे इनके बारे में आ गया।
तो इस तरीके से आप बेसिकली IPL के किसी भी मैच का भी स्कोर जहां पे भी दिखाना चाहते हैं दिखा सकते हैं। एक काम और कर लेते हैं कि जो अभी मैच चल रहा है उसका भी देख लेते हैं अभी एक बार, तो हमें क्लियर भी हो जाएगा कि कैसे चल रहा है यहाँ पे। तो एक बार देख लेते हैं भाई क्या चल रहा है अभी स्कोर। तो अभी तो ये चल रहा है, अच्छा अच्छा ये मैच भी हो गया, के के आर जीत गया है। चलिए तो समरी में चलते हैं और यहाँ डाल देते हैं क्रिकेट, क्रिकेट इधर चलते हैं और यहाँ डाल देते हैं कोलकाता। ये रही API, इस API को भी मैं यहाँ डाल देता हूँ, इधर भी डाल देते हैं, इधर भी डाल देते हैं। और एक काम और करेंगे कि एक वेरिएबल बना लेंगे। इनफैक्ट एक तो डाल देंगे टोकन के लिए वेरिएबल और एक डाल देंगे की के लिए वेरिएबल। तो की मेरी हो गई ये और जो टोकन है वो मेरा हो गया ये। टोकन को मैं यहां ले लेता हूं या फिर इसको चेंज कर देते हैं एक्चुअली में, ये मैं कर देता हूं API की और ये कर देता हूं मैं यूनिक आईडी। तो API की डाल देते हैं हम यहाँ पे और जो यूनिक आईडी है वो डाल देते हैं यहाँ पे। सेम चीज मैं जो नीचे वाला है मेरा इसके लिए भी कर देता हूं। इधर आ जाते हैं, यहाँ पे ये डाल देते हैं। एक बार चलते हैं, हिट करके देखते हैं भाई क्या है। तो यहाँ पे चलिए हमें ये जो था चीज मिल गई कि भाई इन दोनों का मैच चल रहा था, कोलकाता ने ये करा था, इसने ये करा था, ये हमारे मैच का रिजल्ट था। मैच किसने जीता, मैच इन्होंने जीता, टॉस इन्होंने जीता, मैन ऑफ द मैच अभी तक कोई डिसाइड हुआ नहीं होगा। तो बाकी जो सारा का सारा डेटा है वो हमारा यहाँ पे इस तरीके से आ गया। तो इस तरीके से आप बेसिकली किसी भी मैच का जो डेटा है अपना दिखा सकते हैं। एक काम और भी कर सकते हैं हम, इसको भी दो पार्ट में कर सकते हैं। एक तो हम ये कर सकते हैं कि एक पेज बना सकते हैं जहां पे हमारे जो क्रिकेट मैच के जो APIs हैं खाली वो कॉल हो रहे हैं, बेसिकली एक लिस्टिंग आ रही है खाली और एक तरफ हमारा इनका डिटेल आ रहा है। तो कुछ ऐसा करना चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूं कि जो इंडेक्स वाला फाइल है इसे बंद कर देता हूं। इनफैक्ट जो सारे के सारे मेरे फाइल हैं इन्हें बंद कर देता हूं। ये जो मेरा इंडेक्स वाला पेज था ये वाला, इसको मैं कर देता हूं डिटेल, DETAIL, और यहां से एक फाइल अपलोड करता हूं इंडेक्स की, और ये सारा का सारा जो कोड है मेरा इसको डाल देता हूं मैं इंडेक्स में। रीलोड रिफ्रेश करते हैं। अच्छा ये IPL चला गया, इसको मैं इंडेक्स कर देता हूं। तो देखिए मैं कैसे कर रहा हूं अभी कि इंडेक्स का जो मेरा पेज है वहां पे मैं जो मेरा मैचेस हैं उनकी मैं लिस्टिंग खाली दिखा रहा हूं और उसके क्लिक करने पे मैं उनका आपको स्कोर दिखा रहा हूं। ये अभी मैं यहां पे आपको दिखा रहा हूं। तो सारा का सारा जो डेटा है वो मैं यहां डाल देता हूं और अभी मुझे खाली स्कोर जो मेरा है उनके बारे में मुझे खाली यहां पे देखना है। जैसे कि अगर मैं इधर चलूं और यहाँ पे मैं बात कर रहा था तो मैं डाल सकता हूँ कोलकाता, या फिर मैं यूनिक आईडी लेके लूप चला लेता हूँ। चलिए, इसकी कोई जरूरत नहीं है मुझे, इन सब की कोई जरूरत नहीं है मुझे, इसको मैं हटा देता हूं, बस मुझे इसकी जरूरत है। यूनिक आईडी को मैं क्या करने वाला हूं, अभी एरे में घुमाने वाला हूं। नीचे आएंगे और ये सब भी जो हम लोगों ने करा है तामझाम नहीं करेंगे, बस सिंपल यहां पे एक तरफ में जो स्कोर्स हैं मेरे खाली, जो टीम्स के मैचेस हमें दिखाने हैं वो दिखा रहा हूं। तो ये सब हटा देते हैं, सिंपल सा जो काम है वो रखेंगे। यूआई थोड़ा सा सॉर्ट करना पड़ेगा, तो इसको इधर करते हैं, इसको इधर से रिमूव करते हैं। ये जो डेटा है सब मैं हटा देता हूं यहां से, इसको पूरे के पूरे बॉक्स को ही हटा देता हूं। मैन ऑफ द मैच, भाई ये सब भी कुछ नहीं चाहिए हमें, ये सब भी कुछ नहीं चाहिए हमें, बस मुझे एक बॉक्स चाहिए खाली, कोई भी एक बॉक्स। IPL आ रहा है बिल्कुल ठीक है, बाकी मुझे किसी भी बॉक्स की जरूरत नहीं है। इसे ही बंद कर देते हैं और इसे भी बंद कर देते हैं। टॉस ये सब भी नहीं चाहिए तो मैं इनको भी हटा देता हूं। बस एक जो हेडिंग है मैंने यहां पे ले ली है और बाकी सबको मैंने हटा दिया। और ये जावास्क्रिप्ट की भी कोई जरूरत नहीं है, जावास्क्रिप्ट तो बेसिकली वो जो टैब्स बनाए थे हमने उनके लिए था, पर टैब है ही नहीं। रीलोड करते हैं। ये मेरा इंडेक्स का पेज था, इधर आते हैं, हिट करते हैं, तो इंडेक्स के पेज में मुझे अभी खाली ये दिख रहा है। अब इसमें भी मैं क्या करूंगा, ये वाला जो सेक्शन था ना हिस्ट्री वाला, इसे भी हटा देता हूं, बस इसको खाली रखता हूं, ये वाला खाली मेरा डेटा। और एक बार इसे लूप पे घुमा के देखता हूं कैसा यूआई बन रहा है इसका। तो इसको अगर मैं लूप पे घुमाऊं तो कैसा बनेगा, ये वाला जो अगर इसको मैं ले लूं और इसको पूरा घुमा दूं तो एक बार देखते हैं। हम्म, चलिए ये आ गया, यही चाहिए था मुझे। तो मतलब मेरा ये जो है ये वाला बॉक्स ये लूप पे अब घूमेगा। अब मैं क्या करूंगा, ये जो यूनिक आईडी थी, ये यूनिक आईडी के लिए मैं एक यहां पे एरे बनाऊंगा। तो मैं बोल देता हूं dollar A R R of unique ID, unique ID is equal to this. इसके अंदर मैं मेरी सारी की सारी यूनिक आईडी डालूंगा। लेट से तीन यूनिक आईडी मैंने यहां पे ले ली। कौन कौन सी यूनिक आईडी तीन ले ली, इधर चलते हैं। और सबसे पहला मैच हुआ था मुंबई इंडियंस का, तो ऊपर चलते हैं, चार कहां गया, ऊपर और ऊपर और ऊपर और ऊपर, चलिए इधर आ जाते हैं हम लोग। तो अभी ये ये दिखा रहा था, इनफैक्ट एक काम करते हैं, दिल्ली को ही निकालते हैं। चलिए दिल्ली पंद्रह तारीख नहीं, मुझे पंद्रह से पहले के चाहिए, इनके इनिशियल वाले चाहिए मुझे। यहां से है ये, इससे ऊपर देखते हैं कि कहां पे है। हम्म, सीएसके से पहले भी एक मैच हुआ होगा, सीएसके से पहले कोई मैच ये दिखा नहीं रहा है, चलिए कोई बात नहीं, अगर नहीं भी दिखा रहा है तो ठीक है। एक आईडी मैं ये ले लेता हूं, फर्स्ट आईडी मेरी यहां पे आ गई, एक ये जो आईडी थी मैं ये डाल देता हूं, दो आईडी ले लेता हूं। चलिए अब ये आईडी के बेस पे मैं क्या करूंगा, यहां पे लूप चला लूंगा। इसको करता हूं कॉपी, क्योंकि पूरे का पूरा ये जो ये जो मेरा स्ट्रिंग है ये लूप पे घूमेगा, और लूप पे घूम के ये क्या करेगा, ये जो मेरा डिव बना हुआ था इस डिव को लूप पे घुमाएगा। इधर आएंगे, इधर चलेंगे और इसको मैं आगे करता हूं, इसको भी आगे करता हूं और इसको मैं इधर करता हूं। अब मैं क्या करूंगा, इस यूनिक आईडी के बेस पे एक लूप चलाऊंगा। तो मैं यहां बोल देता हूं कि for each this as dollar UID, और इनफैक्ट यूनिक आईडी कर देते हैं, अपना काम और इजी हो जाएगा। और ये जो पूरे का पूरा डिव बना इन सबको लूप पे घुमा देते हैं, दैट्स इट. अभी इससे क्या डेटा मिला मुझे वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और उसको मैं echo free and print underscore R कर देता हूं। चलते हैं इधर और इंडेक्स का पेज है, रीलोड करते हैं एक बार, देखते हैं क्या डेटा मिल रहा है हमें। तो ये डेटा बेसिकली मुझे यहां पे मिला। यूनिक आईडी क्या है मुझे वो मिली, और यहां से मुझे जो भी इसका स्कोर है वो मिला मुझे। दो मैचेस ऐसे हैं जो हो चुके हैं और एक और ऐसा मैच डालूंगा जो नहीं हुआ है अभी तक, यानी कि लेट्स से ये वाला जो कि अभी नहीं हुआ है। यूनिक आईडी के अंदर मैं इसे भी डाल देता हूं, जिससे कि क्लियर कट जो डेटा है मेरे पास आ जाएगा कि क्या डेटा अभी यहां पे चल रहा है। रीलोड करेंगे एक बार, सॉरी चलिए इसी को कर देते हैं जब कर दिया तो। तो अब यहां पे अगर मैं इधर देखूं तो मैच स्टार्टेड में मेरे पास कुछ नहीं आ रहा है, जबकि इन सब में मेरे पास आ रहा है। और अगर मैं एक स्कोर नाम का वेरिएबल भी देखूं इधर, तो ये स्कोर बनता है, लेकिन जब मेरा स्कोर नहीं बनता है इसका मतलब जो मेरा मैच स्टार्टेड है, या मैच स्टार्टेड ले लेते हैं, मैच स्टार्टेड वन का मतलब है कि मैच स्टार्ट हो गया है। इधर आएंगे, इसको मैं अभी हटाता हूं और बीच में यहां पे मुझे लिखना है कि किसका मैच है। ये टीम वन और टीम टू का मैच है, टीम वन वर्सेस टीम टू। तो मैं इधर बोलता हूं इको दिस वर्सेस दिस, वर्सेस दिस. इसके अंदर टीम वन है और इसके अंदर टीम टू है। Team one versus team two आ गया मेरे पास। और अगर ये मैच स्टार्ट हुआ है तो मैं क्या करूँगा, जो भी मेरे पास यहाँ पे स्कोर आ रखा है वो भी दिखा दूँगा। यहाँ पे ये आ गया मेरा, और एक मैं यहाँ पे हाइपरलिंक बनाऊँगा ए एच रिफ, इसमें मैं ये वाला वेरिएबल है वो भी डाल दूँगा अगर मैच स्टार्ट हुआ होगा तो स्कोर वाला। पर स्कोर वाला वेरिएबल मैं तब डालूँगा जब मैच स्टार्टेड होगा वन। तो मैं यहाँ बनाता हूँ एक और वेरिएबल, इफ जो मेरा ऊपर कौन सा वेरिएबल है, रिजल्ट वाला है ये वेरिएबल, अगर इस वेरिएबल के अंदर जो ये है इसकी वैल्यू हुई है वन के बराबर तभी मेरी ये कंडीशन चलेगी, अदरवाइज नहीं चलेगी। इसको बंद करते हैं और इसे यहाँ पे इस तरीके से लेके चलते हैं। एक बार हिट करके देखते हैं अभी कैसे बन रहा है, यूआई आ रहा है यहाँ पे। तो देखिए ये कुछ यूआई इस तरीके से यहाँ पे बन रहा है। अब यहाँ पे जब मैं क्लिक करूँगा तो मेरा स्कोर आएगा, अदरवाइज मेरा स्कोर नहीं आएगा। अभी इसको अगर ऊपर भी करना चाहें तो कर सकते हैं, मैं ये भी करके देख लेता हूँ, थोड़ा सा यूआई इसका सेट कर लेता हूँ। तो इसकी जो विड्थ है वो थोड़ा सा हो रहा है फाइट, तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे एक बीआर डाल देता हूँ। ये वेरिएबल मैं हटा देता हूँ और इसकी जगह स्टाइल में डाल देता हूँ पैडिंग। क्लास की जरूरत नहीं है, या तो सीएसएस लगानी चाहे लगा सकते हैं। मैं डाल देता हूँ यहाँ पे पैडिंग टेन पिक्सल की। रीलोड करते हैं एक बार और अभी देखते हैं क्या यूआई बन रहा है मेरा यहाँ पे। तो चलिए ये कुछ इस तरीके से आपका यूआई आ गया। थोड़ा सा बढ़ाएँगे इसे, ट्वेंटी करेंगे और नीचे भी जो हाइपर लिंक बनाया है इसको भी मैं डिव के अंदर डाल देता हूं। और जो फॉन्ट है इसका, इस वाले का फॉन्ट साइज कर देंगे हम लोग ट्वेंटी पिक्सल। और जब इस पे क्लिक करेंगे तो मैं जाऊँगा इस बार, जब इस पे क्लिक करेंगे इस हाइपर लिंक पे, तो मैं जाऊँगा detail.php के पास और इस detail.php के पास मैं लेके जाऊँगा मेरी ID, UID, UID is equal to, अब ये यूआईडी कौन सी होगी, ये जो मुझे यूनिक आईडी मिल रही है ये वाली। और यहाँ पे अब मैं बोलूँगा कि ये जो यूनिक आईडी है ये आपको यूआरएल से मिलने वाली है। किस तरीके से, इस तरीके से।
If isset UID, अगर यूआरएल से कोई यूआईडी मिलती है एंड वो जो यूआईडी है वो बराबर है जीरो के, तो dollar UID, dollar UID is equal to dollar underscore get of UID, और इसको मैं यहां ले लेता हूं, दैट्स इट। और अगर ऐसा नहीं हुआ एल्स, तो मैं इसको रीडायरेक्ट कर दूंगा सीधा होम पेज पे। कैसे? हेडर और लोकेशन index.php एंड इसके बाद डाई, दैट्स इट। चलिए जी, एक बार अभी देखते हैं सब कुछ ठीक है कि नहीं है। दोनों फाइल मेरी हुई अपलोड, हम आए इंडेक्स पे, इसको करा हमने हिट और थोड़ा सा चलने देते हैं। चलिए जी, यहां चला भी है, ये हमारे पास आ गया। अब जैसे ही मैंने इस पे क्लिक करा, चेन्नई वर्सेस दिल्ली कैपिटल, अरे ये क्या हुआ, यूआईडी जा रही है भाई, यूआईडी, हम लोगों ने यूनिक आईडी कर दिया, इसे लिखा भी गलत है, UID, UID and UID, reload. तो हमने किया जी हिट। जैसे ही हिट किया तो हम देखिए अंदर के पेज में आए और अंदर के पेज पे हमें ये डेटा मिल गया। अब अगर मैं इस पे क्लिक करूं तो वैसे तो क्लिकेबल है ही नहीं, और इस पे क्लिक करूंगा तो ये मेरा अंदर के पेज पे जाएगा और क्लिक करके मुझे दे देगा। अब यहां भी एक काम कर सकते हैं और करना है तो इसका जो कलर है मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूं जिससे प्रोमिनेंट हो जाए, और उसके बाद हम लोग हमारा जो काम है उसे करते हैं खत्म। कलर कर देते हैं रेड, इसका मतलब भाई इसका मतलब यही हुआ कि सब कुछ ठीक है, तो कलर रेड कर देते हैं बस। नीचे डिटेल की जगह इनबॉक्स पे इंडेक्स पे आते हैं, और ये जो हम लोग कर रहे हैं यहाँ पे, इसमें एक तो डाल देते हैं कलर, इसे कर देते हैं रेड और फॉन्ट कर देते हैं 18 और इनफैक्ट इसे 20 रहने देते हैं। जो पैडिंग हमने करी है यहाँ पे इसको थोड़ा सा कम कर देते हैं, पैडिंग कर देते हैं 17 की। चलिए एक बार रीलोड करके चेक कर लें बस सब कुछ ठीक है नहीं है। तो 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 अच्छा, ये इसको ठीक किया इसने, इसको हमें एक्चुअली में इसका कलर देना था हाइपरलिंक का। चलिए ठीक है, अभी बस ये जो स्टाइल है ये यहाँ से हटा के नीचे दे देते हैं एक बार। और हाइपरलिंक आया हमारा, ये रहा हमारा हाइपरलिंक, तो मैं एक डाल देता हूँ style colour red, that's it. चलिए जी, फाइनली इसे करते हैं हिट और जैसे हिट करेंगे तो कलर हो जाएगा रेड, रेड से हमें पता चल जाएगा कि भाई ये डेटा हम लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप अगर अपना स्कोर बोर्ड दिखाना चाहते हैं IPL का, दिखा सकते हैं। ये एक एरे मैंने बना लिया। अब इस एरे के अंदर आप यूनिक आईडी डाल सकते हैं। यूनिक आईडी कहां से मिलेगी वो भी मैंने आपको बता दिया। न्यू मैच API में जाएंगे तो ये यहां से आपको आईडीज निकाल के दे देगा। ये आईडीज को आप अपने आगे के पेज में डालिए तो आपका ये बराबर तरीके से चलने लगेगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा एक कंप्लीट वीडियो, किस तरीके से आप IPL के मैच का अगर स्कोर दिखाना चाहते हैं तो अपने वेबसाइट पे दिखा सकते हैं। सर्वर पे मैंने आप लोगों को दिखाया और आप देख सकते हैं कि जो मेरी वेबसाइट की स्पीड है वो बहुत फास्ट है, और वो एक्चुअली में होस्टिंगर की वजह से, क्योंकि जो उनकी स्पीड है वो बहुत फास्ट चलती है। तो अगर आप बाय करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप उसे बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको कुछ नया और इंटरेस्टिंग सीखने को मिला होगा। बहुत एफर्ट लगता है फ्रेंड्स ये वीडियोस को बनाने में, तो अगर वीडियोस पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल अगर आपने हमारा अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज उसे Subscribe कर लीजिए। Thank you.